पूछ लिया मैं जवाब देना चाहतू हूँ आतिक साथ अपने अच्छा सवाल पूछाए अब सवाल का जवाब सुनिए मैंने ये कता ही नहीं कहा कि हमने अपना स्टैंड अमेरिका के प्रती बदला है मैंने ये कहा कि क्या ओवेसी साहब को अमेरिका ने कम्यूनिकेट किया कि उनके जए फिलस्तीन के नारे सुनने के बाद उन्होंने इसरेल के साथ दोस्ती तोड़ दी है वरना तो ऐसा लगेगा कि OVC साहब पार्लेमेंट में जै फिलिस्तीन और वहाँ पे जै इसरेल कर रहे है ये साहब मैंने सवाल पूछा सुन लीजे, पूरा सुन लीजे मुंडी हिलाने के कुछ नहीं होगा दूसरी बात, अमरीका में तो पूसी सी है, वहाँ पर तो शरियावर या कुछ चलता नहीं है सुन तो लीजे ए मान्यवर अतिक साहब सुन लीजे ना अतिक साहब अतिक साहब अमेरिका के पेरवी करने में आज इतना आप लोगों को क्यों मज़ा रहा है अतिक साहब जब अमेरिका ने आतंकियों पर जैसे अलकाइदा, जैसे आतंकवादी गुटों पर और पाकिस्तान में भी स्थित आतंकियों पर करवाई शुरू की थी तो हम तो सब जो लोग आतंकवाद के खिलाफ है हम उसको इसलाम के नाम पर कवर फायर नहीं देते थे हम तो स्वागत करते थे आप ही लोग कहते थे नहीं यह मुसल्मानों को मार रहे हैं आप ही लोग इसको कहते थे वार अन टेरर नहीं यह वार अन इसलाम है आपने और OVC साब ने व्यू बदल दिया है हम तो इसको स्वागत कर रहे हैं और आखरी बात मैं आप से पूछना चाता हूँ बस लास सवाल है एक बात बता दीजे मुझे कि अमेरिका आपको तब भी पसंद आएगा ना जब वहाँ पर चेंज होगा और नहीं गवर्नमेंट आएगी और अगर वो गवर्नमेंट कोई और की रहेगी ऐसा तो नहीं है ना कि ये जो दोस्ती अभी बनी है किसी के विरोध में किसी के रोध में तो वो जाकर कल खतम हो जाएगी और अब जो संदर्भ है वो ये है कि आप लोग बताईए कि गाजा में तो आपको सब कुछ दिख दिया एक फत्वा जो आपके मौलानाओं ने बोला हो कि हिंदों पर हमला हो रहा है बंगलादेश में और ये गलत है एक फत्वा जारी हुआ हो गजा के लिए तो आप बहुत रोए ठीक अच्छी बात है रोते रही है आप बताईए कि एक फत्वा जारी किया हो कि ये जो हिंदों के साथ है वो गलत वाई एलक्शन की रेली नहीं है वन फत्वा बोलिए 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 कोई काम सा एश्वरे जी जवाब सर बोलिए एश्वरे जी इनी की बात तो तो मैं आगे बढ़ा रहा हूँ कि ये अमेरिका को लेके जो स्टांस आपका ये वहीं अमेरिका है ना जिसने एक बार मोडी जी को या कई बार मोडी जी को वीजा देने से इंकार कर दिया था गुजरात के पोग्रम के बाद उसके बावजूद आपने क्या का अपकी बार ट्रॉम सरकार तो ये स्टांस बदलना नहीं हुआ अब जब हसीना जी को जब ने उनको दिखा दिया है रस्ता तो आपका स्टांस चेंज हो गया अब आप उसी अमेरिका को पिस्टांस करने के आमादा है अब आप इंटर्वेंशन के हक में हैं यू आरे इंटर्वेंशन आदर्वेंशन नेशन मैं मैंने के रहा किसने किया मैं आपके बीचे नहीं बोला ना आप लातार बोले ना आपका अडियो सर गरबड हो रहा है सर आपका अडियो करबड हो रहा है आदिल जी आदिल जी आदिल जी एंडिल जी एंडिंग कॉमेंट आदिल जी मैं फिर कह रहा हूँ देखिए आम टाइम पे होता बाते नॉर्मल होती ही चीज़े ठीक होता मीटिंग हुई होती शायद आई गई बात हो गई होती मैं आपको फ्रंकली कह रहा हूँ हाँ एक बार नजर जरूर जाती स्क्रॉल करते हुए या फिर अगबार के पन्ने पलटते हुए पेज थ्री पेज फॉर की खबर है यह जादा अभी हाइप मिल गए मैं मानता हूँ लेकिन पता है क्यों मिली है यह इसलिए मिले है क्योंकि भांगला देश में अभी क्या हुआ है और उसके बाद वो जॉर्ज सौरस वाला पूरा टूल किट योंद्रे योगेंद्र यादव जी यह सारे जो American players यह सारे जो करते हैं इनको क्या मज़ा आता है यह so-called Champions of Democracy grid down यह जो अपने आपको यह देश जो अपने आपको यह देश जो अपने आपको आउट of this graph है Champions of Democracy कहते हैं यह जब जाते हैं कहीं आपने देखा है और इसलिए I am just joining the dots ये dots को मैं सिर्फ जोड रहा हूँ खेल होता है ना बच्चों का एक रास्ता उपर होता है एक रास्ता नीचे dots join करो अभी वो हो रहा है इसलिए इस पर जोर दे रहा हूँ कि why, what was the need अभी क्या जरूरत थी और कोई बात नहीं है नहीं तो page 3, page 4 दो कॉलम की भी खबर नहीं है खराम मत मनिएगा on a normal day असल बात बैरिस्टर असाद उद्दीन वैसी साहब पांचवी बार जीत कर जो गए है, मोदी जी से ज़्यादा वोट लेकर गए है तो मुबारक बात दिने आई थी, कि पांचवी बार और फरजी नहीं है, वोई बताने आई थी मोतरमा, ये तो बहुत बड़ी नूज़ा, अश्वरिया साहब और उसको ट्रॉलर को ट्रॉलर को फॉलो नहीं करते हैं, जो गाली देता है लोगों को उसको फॉलो नहीं करते हो सब्सक्राइब、 नहीं करते है कि iki second two stand नहीं पेयरोल और अबरामरहेम कि रे पेयरोल ये दोराचरित नहीं है वोहीं आके मुवार्कबाद देने आई थी भाचिपा की तरह आप नहीं है आप भाचिपा की तरह नहीं है डबल नहीं आप रखते हैं जो बोलते हैं डंके की चोट पे देख रही है जो बोल रहे हैं भालत देख रहा है ठीक ओके बताने हैं ठीक दीपक जी एंडिंग कामेंच आरहा हुशेजाद आलकम लास्टी आप करिएगा ना आदिलबाई में असर्वेह की सवाल कुछ होंगा कि बैरिस्टर साब ने अमेर मजबूती से कहा होगा उनका नाम बैरिस्टर असदुद्दीन वैसी है और अगर कहा तो कहा तो यह बात सारवजे निक क्यों नहीं है कि मैंने उनसे कहा कि आप मुसल्मानों पर अत्याजार बद करें वो जैशंकर साहिब को बतला दिया उन्होंने सोचा कि यह तीवी स्टूडियो में डिसकस नहीं हो जैशंकर जी को इमेल कर दिया है ओके पॉंट एक जाओल देव जी जाओल देव जी जाओल जवाब दे रहे सब को एक से राओल जी वैसी ने क्या कहा मैं पहले कह चुक है यह दो ही लोग बता चुक है उस मीटिंग में क्या कहा गया क्या सुना गया यहां पर सब अंदाज लगा रहे हैं तो अगर हम यह अगर यह अब दीपक से मैं क्या कहूं सब्सक्राइब के लिए मैंने कुछ कहना चाहता तो उसको जड़ा इन पर भी सोचना चाहिए कि अब वह अपनी छवी का गोवी सी पत्रकार की बनाना चाहते हैं और इस पर कुछ बाचियर लेना चाहते हैं या एक निश्पक्षत पर यह मेरे चाहते हैं तो यह ज़रा उन को सोचना चाहिए दूसरी चीज़ कि अगर मोदी जी इपनों ने वह वैसी ने उनसे क्या विलिस्तिन पे गाजा पे बात नहीं की और क्या की क्या कि यह किसी को मालूम है किसी को मालूम है यह किसी को नहीं मालूम है सर मेरे को बताओंगा मेरे को किसी को मालूम नहीं है और लॉजिकल फैलिसीज हैं अपने अर्गुमेंट की अपने बात की अभी तो कमस का महावे दिखनी चाहिए वाई सबसे पहले तो एक दूसरे राहूल ने एक पत्रकार को उनकी जाती पूची थी इसलिए जब एक पत्रकार जो उस वर्क से आते हैं उनका सर्याम उनका अपमान किया जाता है और दूसरे पत्रकार चुप होते हैं तो मुझे उनकी भाशा में जवाब देना पड़ा जूप नहीं रहा हूँ जूट सच आपनी तेख करेंगे ना ये शोके विएर टेख करेंगे जब लगातार बोला गया अदिल के दौरा अदिल के दौरा एंडिल जी प्लीज नहीं सब इंटरप करें ने अरे ने आप बोली है ना राओ जी ने अपनी बात बोली से उली दूप इन जाजार रिलाक्स आदेल जी प्लीज डोंट बोली अपनी बात पूरी